परिचाए रासाइनिक सूत्र या अनुसूत्र परमाणूओं के बारे में जानकारी को व्यक्त करने का एक ऐसा उपाई है जो एक विशिस्ट रासाइनिक योगिक को संगटित करता है. रासाइनिक सूत्रों का प्रियोग रासाइनिक अभिक्रियाओं को व्यक्त करने हे दू रासाइनिक समिकरणों में किया जा सकता है आईनिय योगिकों तथा अन्ने अनानमिक पदार्थों के लिए एक आनुभविक सूत्र का प्रियोग किया जा सकता है, जिसमें अधोलिखित तत्वों के अनुपात को इंगित करती है उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे विभिन योगिकों के आईनों को समझना, आन्विक द्रवेमान की गणना करना तथा विभिन योगिकों के आन्विक सूत्र लिखना आयन किसी आवेशित कन को आयन कहा जाता है, यह धनात्मक या रनात्मक रूप से आवेशित हो सकता है रनायन रिन आवेशित आयन को रिनायन कहते हैं धनायन धन आवेशित आयन को धनायन कहते हैं उधारण sodium chloride यानी NaCl इसके संगटक्कन धन आवेशित sodium आयन यानी Na+, और रिन आवेशित क्लोराइड आयन Cl- होते हैं बहु परमाणोंक आयन एक बहु परमाणोंक आयन आवेशित परमाणों का समू होता है धन नायट्रेट आयन रासायनिक सूत्र लिखना किसी योगिक के संगटकों के संकेतिक निरूपन को उसी योगिक का रासायनिक सूत्र कहा जाता है किसी तत्व की संयोजन शक्ती उस तत्व की संयोजक्ता कहलाती है संयोजक्ता यह दर्शाती है कि एक तत्व के परमाणूं रासायनिक योगिक के निर्माण हेतू किसी अन्य तत्व के परमाणूं से किस परकार जुडेंगे कुछ सरल और बहु परमाणुक आयनों की संयोजकता तालिका में दी गई है रासायनिक सूत्र लिखना रासायनिक सूत्र लिखते समय हमें जिन नियमों का पालन करना होता है वो नीचे वर्नित है आयन की संयोजकता संतुलित होनी चाहिए जब किसी यौकिक में धातू वा अधातू विद्धिमान होते हैं तो धातू का नाम या उसके संकेत के पहले लिखा जाता है उधारण आयरन सल्फाइड यहां सल्फर अधातू है और इसे बाद में दाई ओर लिखा गया है वहीं आयरन या लोहा धातू है जिसे पहले यानी बाई ओर लिखा गया है बहु परमानुक आयन के योगिकों के लिए सूत्र लिखने के दौरान आनुपात दर्शाने वाले अंकों को लिखने से पहले हम आयन को कोश्ठक में रखते हैं सरल योगिकों के सूत्र दूई अंकी योगिक दो भिन भिन तत्वों से निर्मित सरलतम योगिकों को दुई अंगे योगिक कहते हैं जब हम किसी योगिक का रासाइनिक सूत्रे लिखते हैं तो हम उसके संघट को और उसकी संयोजक्ता लिखते हैं उधारण Hydrogen Chloride HCl Hydrogen Sulfide H2S Carbon Tetra Chloride CCL4 Aluminium Oxide Al2O3 आणविक द्रविमान तथा मोल अवधारणा आणविक द्रविमान किसी पदार्थ का आणविक द्रविमान उसके सभी संघटक परमाणों के द्रविमान का योग होता है यह अणू का सापेक्ष द्रविमान होता है जिसे परमाणों द्रविमान इकाई यानी AMU द्वारा व्यक्त किया जाता है उधारण HNO3 का आणविक द्रविमान बराबर H का आणविक द्रविमान जमा N जमा 3 का आणविक द्रविमान गुणे O का आणविक द्रविमान सूत्र इकाई द्रविमान किसी पदार्थ का सूत्र इकाई द्रविमान उसके सभी पर्मानों के पर्मानों द्रविमानों का योग होता है उधारण NACL का सूत्र इकाई इसके सूत्र इकाई द्रविमान का परिकलन इस प्रकार किया जा सकता है एक गुणे तेस जमा एक गुणे पैंतीस दशमलाव पाँच बराबर अठावन दशमलाव पाँच एम्यू आवो गादरो संख्या किसी पदार्थ के एक मोल में कणों परमाणूं अनूं अत्वा आयन की संख्या निश्चित होती है जिसका मान चै दशमलव शून्ने दो दो गुणे दस पर घा तेईस के बराबर होता है यह मान प्रायोगिक विधी से प्राप्त किया गया है इसे आवो गादरो संख्या कहते हैं इसे एन ओ से निरूपित करते हैं इसका नाम करण इतालवी वैग्यानिक एमीडियो आवो गादरो के नाम पर किया गया है क्या आप जानते हैं किसी योगिक का आनुभविक सूत्र रासाइनिक तत्वों का सरलतम अनुपात है जो कि उसे संगठित करता है उधारनार्थ पानी सदैव हाइड्रोजन तथा आक्सीजन के परमाणों के दो बटे एक क्यानुपात पर संयोजित होता है और इथाईल अलकोहल या इथिनॉल, सदैव कार्बन, हाइडोजन एवं आक्सीजन के दो बटे छे बटे एक के अनुपात पर संयोजित होता है फिर भी ये अणूं के प्रतक प्रकार को मानिता नहीं देता उधारणार्थ, डिमिधाईल इथर में इथिनॉल जैसा ही अनुपात होता है भिन भिन आयोजनों के एकी ही जैसे परमाणों वाले अणूं संभारी कहलाते हैं आणिक सूत्र परमाणों की सही सही संख्या प्रतिभिम्बित करता है जो की अणूं को संयोजित करती है और इसी लिए अलग-अलग अनूं का चरित्र निर्धारन करती है फिर भी विभिन संभारी हालकी भिन भिन अनूं होते हैं किन्तु परमाणों संयोजन समान होता है आनुभविक सूत्र प्राया आण्विक सूत्र की ही तरह होता है पर सदैव नहीं होता उधारनार्थ, एसिटिलीन के अणू का आड़मिक सूत्र C2H2 है, किन्तु तत्वों का सरलतमंग अनुपात CH है सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं रिन आवेशित आयन को रिनायन कहते हैं धन आवेशित आयन को धनायन कहते हैं किसी योगिक के संखटकों के संकेतिक निरूपन को उस योगिक का रासायनिक सूत्र कहा जाता है जब किसी योगिक में धातू वा अधातू विद्यमान होते हैं तो धातू का नाम या उसके संकेत के पहले लिखा जाता है दुबिन भिन तत्वों से निर्मित सरलतम योगिकों को तूई अंगी योगिक कहते हैं किसी पदार्त का आण्वीक द्रविमान उसके सभी संगटक परमाणूं के द्रविमान का योग होता है यह अणू का सापेक्ष द्रविमान होता है